हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं प्रियंका स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob और टारगेट यूपी टेट सीटेट ऐप में। तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे DELED 4th Semester का सामाजिक अध्ययन विषय और ये है आपका राजन सीरीज। दोस्तों यहाँ पर आज हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 39 से लघु उत्तरीय प्रश्न है ये। तो दोस्तों 38 तक हम लोग देख चुके थे पार्ट नंबर 15 में और ये है आपका पार्ट नंबर 16। तो दोस्तों पार्ट नंबर 16 में हम लोग देखेंगे आज भारतीय पुनर्जागरण अथवा नवजागरण का क्या तात्पर्य है। और दोस्तों इसके अलावा अगर आपसे पूछे भारत में धार्मिक सुधार आंदोलन, तब भी आपको यही सारी चीज़ें लिखनी है। तो आपको चाहे भारतीय पुनर्जागरण पूछे या नवजागरण पूछे या भारतीय सुधार आंदोलन पूछे, तो दोस्तों भारतीय सुधार आंदोलन में भी जिसमें धार्मिक आंदोलन आएंगे तो उसमें भी यही सारी चीज़ें आपको लिखनी है। तो आपको ये चीज़ें समझते हुए चलनी है कि इसमें कौन-कौन से भारतीय महान व्यक्तित्व थे जिन्होंने हमारे देश में, हमारे समाज में जो भी कुरीतियाँ थी, जो भी बुराइयाँ थी, उनको किस तरह से दूर किया, उन्होंने कौन-कौन सी संस्थाओं की स्थापना की, ये सब चीज़ें इसके अंतर्गत आएंगी। तो दोस्तों चलिए देखते हैं भारत में नवजागरण या पुनर्जागरण। यहाँ पे देखिए, अंग्रेजी राज्य के अंतर्गत अंग्रेजी राज्य के अंतर्गत भारत को एक गतिहीन, निष्प्राण, गरीब एवं गिरते हुए समाज के रूप में देखा जा रहा था। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि जो अंग्रेज थे वो भारतीयों को बहुत ही दीनहीन दृष्टि से देख रहे थे, क्योंकि उन्हें ये लगता था कि जो भारतीय हैं वो बहुत ही गरीब हैं और एक तरह से उनका जो समाज है बहुत ही गिरता हुआ समाज है। यहाँ पे हम कह सकते हैं वो भारत का जो सामाजिक स्तर था उसको बहुत निम्न समझते थे और एक तरह से निष्प्राण, जहाँ पे वो बिल्कुल प्राण रहित हो चुका है ऐसा समझते थे। तो ऐसे में राजा राम मोहन राय एवं सर सैयद अहमद खान ने धर्म एवं समाज सुधार के लिए कदम बढ़ाया। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए राजा राम मोहन राय जिन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की और सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ में मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की। तो दोस्तों इन लोगों ने समाज के लिए, समाज में सुधार के लिए बहुत सारे कार्य किए। इसके साथ ही आर्य समाज, रामकृष्ण मिशन व देवबंद आंदोलन, जिसके बारे में हम लोगों ने अभी पढ़ा, भी धर्म और समाज सुधार से ही संबंधित थे। तो भारत में लगभग समस्त सामाजिक कुरीतियों, धार्मिक मान्यताओं पर आधारित थी। तो जो भी भारत की कुरीतियां थी वो किस पे आधारित थी? धार-, धार्मिक मान्यताओं पर, क्योंकि जो रीति रिवाज के अलावा जो भी कुरीतियां थी, जो भी परंपराएं यहाँ पे थी, वो लोगों के अंदर इस तरह से बैठी थी। परंपराएं तो फिर भी ठीक थी, लेकिन जो कुरीतियां थी, जो सामाजिक बुराइयां थी, वो लोगों के अंदर इस तरह से बैठी थी, धर्म के नाम पर बैठी थी कि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हमारा जो धर्म है हम उसका फॉलो नहीं कर रहे हैं, हम उसको, हम उसका ब-, एक तरह से हम उसको इग्नोर कर रहे हैं, तो इसलिए इन कुरीतियों का लोग पालन कर रहे थे धर्म के नाम पर। तो इस धर्म को सुधारे बिना समाज सुधार संभव नहीं था। तो अगर दोस्तों देखिए, अगर आपको किसी भी पेड़ की टहनी को सही करना है तो उसकी जड़ में हमें सपोर्ट लगाना पड़ता है। जैसे अगर आप किसी भी पेड़ को सीधा रखना है तो उसकी जड़ में से लेकर के आप सपोर्ट लगाना शुरू करते हैं। सेम यही कंडीशन उस समय था कि अगर हमें समाज को सही रखना है, समाज में जो भी कुरीतियाँ व्याप्त हैं उनको अगर सही ढंग से हमें समाज को सुधारना है तो सबसे पहले धर्म से ही शुरुआत करनी पड़ेगी। तो भारतीय जीवन के विभिन्न पक्षों में इनका बहुत ही निकट का संबंध था, जैसे विधवाओं का पुनर्विवाह पर निषेध और देवदासी प्रथा जैसी मान्यताएं समाप्त हुए बिना उनका सामाजिक कल्याण संभव नहीं था। तो दोस्तों देखिए, जो देवदासी प्रथा थी या फिर जो विधवाओं का पुनर्विवाह निषेध था, ये सारी जो गलत तरह की प्रथाएं थी कह सकते हैं, इन सब जो मान्यताएं थी इन सबको समाप्त करने के लिए धर्म का सहारा लेना था। दोस्तों नवजागरण काल के कुछ समाज सुधारक निम्नवत हैं। दोस्तों जैसा कि यहाँ पे देखिए कितने अच्छे तरीके से आपको एक ही साथ जो समाज सुधारक हैं उनके नाम और उनसे संबंधित जो भी संस्थाएं थी, जैसे यहाँ पे देखिए राजा राममोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी, आपको पता ही है। दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी और इसके अलावा महादेव गोविंद रानाडे प्रार्थना समाज की स्थापना की, स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की, ये रामकृष्ण इनके गुरु थे। सर सैयद अहमद खान ने साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना की, दादा भाई नौरोजी ने पारसी सुधार आंदोलन चलाए। दोस्तों पारसी सुधार आंदोलन इन्होंने चलाए और दोस्तों ये पहले पारसी कांग्रेसी अध्यक्ष थे, 1886 में ये कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। और ज्योतिबा फूले सत्यशोधक समाज की स्थापना की, एनी बेसेंट ने थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना की, पंडित पंडिता रमाबाई सरस्वती ने शारदा सदन की स्थापना की। तो ये आपको एक ही साथ इतने सारे लोगों के नाम याद रखने हैं। और दोस्तों आगे चलिए हम देखते हैं भारत का मानचित्र बनाकर निम्नलिखित स्थानों के नाम सहित अंकित कीजिए। तो दोस्तों चौरी चौरा आपको पता है, यहाँ पे चौरी चौरा अंकित करना जो गोरखपुर में पड़ता है, अमृतसर, पंजाब, चंपारण और प्रयागराज आपको सारे पता ही है जगहें। तो ये भारत के मानचित्र में फिल करना ये आपके 2016 में पूछा गया है। तो आप एक बार मैप, प्लेन मैप ले करके और उसको देख लीजिएगा कहाँ कहाँ कौन से जगह पे है। अब चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे छात्र अध्यापक की सहायता से स्वयं हल करें। जलवायु और मौसम में अंतर स्पष्ट कीजिए। दोस्तों ये देखिए आपके 2016 और 2020 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो जलवायु और मौसम में क्या अंतर होता है? तो दोस्तों मौसम मतलब वेदर और जलवायु मतलब क्लाइमेट होता है।
यहाँ पे देखिए, किसी निश्चित स्थान पर दिए हुए समय की वायुमंडलीय स्थिति को क्या कहते हैं? मौसम कहते हैं। किसी निश्चित स्थान पर जो दिए हुए समय को वायुमंडलीय स्थिति को ही क्या कहते हैं? मौसम कहते हैं। लेकिन अगर किसी स्थान की जलवायु उस समय के, उस स्थान के लंबे समय तक के मौसम की स्थिति को औसत अवस्था होती है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, किसी निश्चित समय पर दिए हुए समय को वायुमंडलीय जो दशाएँ हैं, वो जो स्थिति उस समय की है वो क्या है? मौसम है। लेकिन अगर वही मौसम एक निश्चित स्थान पर निश्चित समय तक उसी तरह का मौसम बना रहा है तो उस मौसम को क्या कहते हैं? उस अवस्था, उस औसत अवस्था को क्या कहते हैं? जलवायु कहते हैं। यानी कि जो मौसम का पीरियड होता है वो शॉर्ट होता है, लेकिन जो जलवायु होता है वो उसका पीरियड लॉन्ग टाइम का होता है। यहाँ पे देखिए दूसरा, मौसम समय समय पर स्थान पर परिवर्तित होता रहता है, लेकिन जलवायु लगभग अस्थायी रहती है। देखिए यहाँ पे वही बात कही जा रही है कि जो मौसम होता है वो स्थान स्थान पर परिवर्तित होता रहता है, लेकिन जलवायु जो होता है वो लगभग अस्थायी रहता है। तो दोस्तों आपने वो तो गाना सुना हो, मौसम की तरह बदलना जाओगे, ये मौसम मतलब मौसम जो होता है वो बहुत ही जल्दी जल्दी बदलता रहता है। और यहाँ पे देखिए तीसरा, एक ही स्थान पर प्रातः का मौसम कुछ हो सकता है और दोपहर के शाम का मौसम कुछ और हो सकता है। यानी कि मौसम में सुबह शाम दोपहर परिवर्तन होते रहते हैं, लेकिन जलवायु एक स्थान पर लगभग एक ही प्रकार की होती है। और देखिए यहाँ पे नंबर फोर है, तापक्रम, वर्षा, हवाएँ आदि मिलकर मौसम की रचना करते हैं और इन्हीं तत्वों की लघु काल की स्थिति को मौसम कहा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए तापक्रम, वर्षा, हवाएँ ये सब मौसम की रचना करते हैं, मतलब मौसम को बनाते हैं और इन्हीं तत्वों की लघु स्थिति यानी थोड़े समय के लिए स्थिति जो बनती है वही कहलाती है मौसम। और दोस्तों जलवायु तापमान और वर्षा आदि कारकों पर निर्भर करती है और उन तत्वों का उन तत्वों का वर्ष भर अध्ययन करने के सामान्य स्थिति को निकाल लिया जाता है तो वो क्या हो जाती है, वो जलवायु और मौसम के तत्व के समान है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जब तापमान, वर्षा का ये जो कारक हैं जलवायु के, इनको जब एक निश्चित समय के लिए वर्ष भर जब हम अध्ययन कर रहे हैं तो वहाँ पर ये पा रहे हैं कि इस तरह की जलवायु एक औसत जलवायु जलवायु हमें मिल रही है, यानी कि वहाँ का जो मौसम है इतना औसत में रह रहा है तो वो क्या निकल के आ रही, वो एक जलवायु आ रही है कि यहाँ पे इतने समय तक का जो मौसम रहा इस तरह का रहा, तो ये क्या है, यहाँ की एक जलवायु हो गई कि यहाँ पर इतने समय तक ठंडी रही, यहाँ पे इतने समय तक गर्मी रही। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं। उत्तर प्रदेश में पाई जाने वाली खनिज संपदाएं कौन-कौन सी हैं, किन्हीं दो खनिज संपदाओं का वर्णन कीजिए। ये आपके देखिए बीटीसी 2016 और 2020 में पूछा गया है। तो उत्तर प्रदेश में पाई जाने वाली खनिज संपदाएं हम देखेंगे तो भारत के विभिन्न राज्यों की तुलना में उत्तर प्रदेश में खनिज संसाधनों की अधिक कमी है। तो आपको पता है हमारा जो उत्तर प्रदेश है ये खनिज संपदा के मामले में उतना धनी नहीं है जितना कि अन्य प्रदेश हैं। देश के कुल खनिज संसाधन का एकमात्र प्रतिशत उत्तर प्रदेश में प्राप्त होता है, यानी कि देश का जितना खनिज प्राप्त होता उसका एक प्रतिशत केवल उत्तर प्रदेश में प्राप्त होता है। क्योंकि आपको पता ही है दोस्तों, और सारा जो जिला है हमारे उत्तर प्रदेश का वो सारा समतल मैदानी है, तो इस वजह से जो खनिज होते हैं वो अक्सर पहाड़ी एरिया में, ऐसी जगहों पे होते हैं, पठारी एरिया में होते हैं, तो यहाँ पे इस तरह का जो क्षेत्र है वो नहीं मिलता, इसलिए यहाँ पे खनिज संसाधन कम है। तो दोस्तों राज्यों में खनिज पदार्थ मुख्यतः दक्षिण के पठारी भाग में मिलते हैं। देखिए दोस्तों वही चीज़ें हैं कि निचोड़ यही है कि जो पठारी भाग होते हैं वहाँ पे खनिज अधिक होते हैं। राज्य में खनिज संसाधनों को खोजने, उन्हें विकसित करने तथा उन पर आधारित उद्योग स्थापित करने हेतु 1955 में भूतल एवं खनिकर्म निदेशालय की स्थापना की गई। दोस्तों वर्ष उन्नीस में भूतत्व एवं खनिकर्म निदेशालय को भूवैज्ञानिक खोजों के अलावा खनन प्रशासन एवं खनिज परिहार तथा खनिज विकास संबंधी विषयों में प्रदेश सरकार को परामर्श देने के अतिरिक्त कार्यभार प्रदान किया गया। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे राज्य में उन खनिजों को नियंत्रित करने तथा उनके परिहार स्वीकृत करने हेतु तो उत्तर प्रदेश खनिज परिहार नियमावली वर्ष उन्नीस से प्रभावी हो गई है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए 23 मार्च 1976 को भूतत्व एवं खनिकर्म निदेशालय द्वारा खोजे गए खनिज भंडारों को विकसित करके उन पर आधारित उद्योग लगाने के उद्देश्य से उत्तर प्रदेश राज्य खनिज विकास निगम की स्थापना की गई। तो दोस्तों जो भी खनिज प्राप्त हुए हैं खनिकर्म निदेशालय से, उनको उनके आधार पर ही खनिज से संबंधित उद्योगों को विकसित करने का कार्य किया जा रहा है। और दोस्तों 29 दिसंबर उन्नीस को उत्तर प्रदेश की पहली खनिज नीति की घोषणा की गई और इस नीति में खनिज विकास को उद्योगों का दर्जा दिया गया, यानी कि उद्योग का दर्जा दिया गया। जो खनिज विकास है उसको किस तरह से उद्योग में कन्वर्ट करना है। और उत्तर प्रदेश का खनिज उत्पादन की दृष्टि से देश में दसवां स्थान है। तो दोस्तों खनिज उत्पादन में अगर हम देखें तो हमारा जो उत्तर प्रदेश है वो दसवें स्थान पे है। और उत्तर प्रदेश में देश की कुल खनिज उत्पादन का दो दशमलव छः प्रतिशत उत्पादित किया जाता है। पूरे देश में जितना खनिज होता है उसका केवल दो दो दशमलव छः प्रतिशत ही उत्तर प्रदेश में मिलता है। और उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा 10 जिलों को खनिज बाहुल्य जिला घोषित किया गया, जिसमें ललितपुर, जालौन, महोबा, हमीरपुर, बांदा, सोनभद्र, मिर्जापुर, सहारनपुर, झांसी और प्रयागराज। तो दोस्तों ये 10 जिले हैं जिसमें ललितपुर यूरेनियम के लिए आप लोग पढ़े ही हैं, जालौन, महोबा, हमीरपुर, बांदा, सोनभद्र, जहाँ पे आपको मिर्जापुर, चूना पत्थर ये सब चीज़ें, और सहारनपुर, झांसी और प्रयागराज।
तो ये सब दोस्तों यहाँ पे ये दस जिले हैं। राज्य में खनिज पदार्थों के निक्षेप क्षेत्र निम्नलिखित हैं। तो दोस्तों प्रदेश के उत्तर क्षेत्र में स्थित हिमालय पर्वत का पार्श्ववर्ती भाग है और दक्षिण का पठारी भाग जिसे बुंदेलखंड का पठार कहा जाता है। तो ये दोस्तों जो पठारी क्षेत्र है यहाँ पे खनिज प्राप्त होते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए चूना पत्थर आ गया आपका, जो कि मिर्जापुर जिले में विंध्याचल क्षेत्र में स्थित है। कजराहट तथा रोहतास स्थानों में उच्च श्रेणी का चूना पत्थर बड़े पैमाने पर उपलब्ध है। तो दोस्तों ये मिर्जापुर जिला, सोनभद्र जिला, देखिए मिर्जापुर जिले के चुर्क और डल्ला सीमेंट फैक्ट्री है तो चूना पत्थर इन्हीं स्थानों से उपलब्ध है और यह खनिज सीमेंट बनाने के काम में आता है। और इसके अलावा इसका उपयोग सोडा एस, कैल्शियम साइनाइड आदि के निर्माण में भी किया जाता है। तो आपने देखा चूना पत्थर मिर्जापुर जिले में, जहाँ पे आपको मिर्जापुर जिले में चुर्क और डल्ला सीमेंट फैक्ट्री है तो चूना पत्थर इस इन्हीं स्थानों से प्राप्त होता है। आगे चलिए दोस्तों देखते हैं डोलोमाइट। दोस्तों डोलोमाइट खनिज मिर्जापुर के कजराहट क्षेत्र के कुछ मात्रा में बांदा जिले में भी प्राप्त होता है। तो यहाँ पे डोलोमाइट कहाँ कहाँ, मिर्जापुर और बांदा जिले में। और इसके इसका जो उपयोग है ये इस्पात उद्योग में निस्सरण और तप सहन के लिए होता है। डोलोमाइट का प्रयोग किसके लिए होता है? जो इस्पात उद्योग है उसमें निस्सरण और तप सहन के लिए होता है। और इसका उपयोग इस्पात उद्योग के इतर Portland cement, plaster of Paris यानी कि पीओपी एवं गंधक के तेजाब के निर्माण में भी होता है डोलोमाइट का प्रयोग। तो दोस्तों अब यहाँ पे हमने देखा डोलोमाइट कहाँ कहाँ यूज हो रहा है, पोर्टलैंड सीमेंट में, प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी में और गंधक के तेजाब के निर्माण में डोलोमाइट का प्रयोग होता है। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, आयात निर्यात से आप क्या समझते हैं? उत्तर प्रदेश में निर्यात की जाने वाली चार वस्तुओं के नाम लिखिए। दोस्तों ये देखिए आपके 2016 में पूछा गया है और उत्तर प्रदेश की आयात और निर्यात की जाने वस्तुओं के कारण हमारी अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा है, ये आपके बीटीसी 2018 में पूछा गया। दोस्तों ये क्वेश्चन मैंने सॉल्व कराया आपका 2018 का सॉल्व पेपर जब करवाया था तो मैंने सॉल्व करवाया था ये सारा क्वेश्चन। तो दोस्तों चलिए यहाँ पे देखते हैं जितने भी 2018 के आपके वस्तुनिष्ठ अति लघु त्रि लघु त्रि सारा सॉल्व कराया था, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपके सामाजिक अध्ययन की प्लेलिस्ट में। तो दोस्तों चलिए आगे देखते हैं यहाँ पे आयात निर्यात से आज से क्या होता है। दोस्तों जो वस्तुएं हम दूसरे देश से मंगाते हैं उसे कहते हैं आयात, और जिन चीज़ों को हम विदेशों को बेचते हैं वो कहलाता है निर्यात। यानी कि जो चीज़ हमारे पास नहीं है उसका हम आयात कर रहे हैं और जो चीज़ हमारे पास है उसको हम निर्यात कर रहे हैं। उससे क्या हो रहा है, निर्यात करने से हमारा जो आर्थिक स्थिति है वो स्ट्रांग होगा।
अब यहाँ पर देखिए उत्तर प्रदेश में प्रमुख आयातित वस्तुएँ क्या क्या हैं, यानी कि हम उत्तर प्रदेश में क्या क्या चीज़ें आयात करते हैं, जिसमें देखिए पेट्रोलियम उत्पाद, खाद्य तेल, रासायनिक पदार्थ, उर्वरक विशिष्ट इस्पात, मशीनरी, परिवहन उपकरण, कच्चा कपास, कच्ची ऊन और कुछ मात्रा में अनाज, ये सारी चीज़ें हम आयात करते हैं। अब हम यहाँ से निर्यात क्या क्या चीज़ें करते हैं? खल, तंबाकू, मछली, चाय, कॉफ़ी, चीनी, काजू और गिरी, मूंगफली, लोहा अयस्क, सूती वस्त्र, जूट वस्तुएँ, चमड़े की वस्तुएँ, कुछ इंजीनियरिंग वस्तुएँ, रासायनिक उत्पाद और हस्तशिल्प की वस्तुएँ। दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पे चाय, कॉफ़ी, इन सब में मुझे डाउट है क्योंकि चाय कॉफ़ी तो मुझे नहीं लगता हमारी उत्तर प्रदेश में कोई चाय के बागान है और ये सारी चीज़ें हम निर्यात उत्तर प्रदेश से तो नहीं करते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या ध्यान रखना है, इसमें बस आपको सूती वस्त्र, जूट की वस्तुएँ और चमड़े की वस्तुएँ, कुछ इंजीनियरिंग वस्तुएँ, रासायनिक उत्पाद और हस्तशिल्प की वस्तुएँ, ये सब क्लियर है दोस्तों, ये सब हम निर्यात करते हैं। क्लियर। चलिए आगे देखते हैं, भारत की व्यापार शर्तें क्या-क्या हैं। जिस दर पर एक देश की वस्तुओं का विनिमय दूसरे देश की वस्तुओं से होता उसे व्यापार की शर्तें कहा जाता है। तो जो दे, दो देश में दो वस्तुओं के व्यापार का विनिमय अनुपात व्यापार की शर्त कहलाता है और इस प्रकार इसका संबंध उस दर से होता है जिस पर आयातों और निर्यातों का विनिमय किया जाता है। तो दोस्तों ये भारत की व्यापार की शर्तें हैं जहाँ पर जो वस्तुओं का विनिमय है दूसरे देश की वस्तुओं से होता है और उसे व्यापार की शर्तें कहा जाता है, जहाँ पे हम अपने वस्तुओं का लेन देन करते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आगे देखते हैं, भारत की व्यापार की शर्तें लगातार प्रतिकूल रही हैं और प्रतिवर्ष और अधिक प्रतिकूल होती जा रही हैं। यद्यपि भारत के निर्यातकों की भौतिक मात्रा निरंतर बढ़ती जा रही है और इसी प्रकार उनकी कीमतें भी बढ़ती जा रही हैं, किंतु दुर्भाग्यवश हमारी निर्यात मदों की कीमतें उतनी तेजी से अथवा उतनी मात्रा में नहीं बढ़ पाती हैं जितनी मात्रा में हमारे कुछ महत्वपूर्ण आयात हैं। दोस्तों देखिए, हमारी जो निर्यात की वस्तुएँ हैं उनकी मात्रा उतनी नहीं बढ़ी है जितनी कि आयात की मात्रा बढ़ी है। जैसे अगर हमारे यहाँ जो आयात हम चीज़ें करते हैं जैसे पेट्रोलियम उत्पाद, उर्वरक आदि की कीमतें बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही हैं। इसके कारण हमें आयातों की एक निश्चित मात्रा के बदले हर वर्ष अधिक से अधिक निर्यातों का भुगतान करना पड़ता है। अर्थात शेष विश्व के साथ भारत की व्यापार शर्तें लगातार बिगड़ती जा रही हैं। तो दोस्तों देखिए, जो चीज़ हमारे यहाँ है उसकी कीमत तो बढ़ नहीं रही है और जो चीज़ हमारे पास नहीं है उसकी कीमत बढ़ रही है। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है कि हमारे जो व्यापारिक शर्तें हैं वो बिगड़ती जा रही हैं, यानी कि उसमें हमें उतना प्रॉफिट नहीं हो रहा जितना हमें होना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए, अपनी भुगतान संतुलन की प्रतिकूलता को ठीक करने, विदेशी विनिमय कोष के संकट को समाप्त करने और देश की आर्थिक स्थिति को सुधारने की दृष्टि से निर्यातों में वृद्धि करना अनिवार्य है। यानी कि अगर हमें हमारा भुगतान संतुलित रखना है और जो हमारा विनिमय कोष हो वो संकट में जो है वो समाप्त हो जाए, यानी कि हमारा जो विनिमय है वो सही ढंग से संतुलित हो जाए, तो और साथ ही साथ जो आर्थिक स्थिति है उसमें सुधार आए, तो इन सबको दृष्टिगत रखते हुए हमें क्या करना है कि हमारी जो निर्यात की वस्तुएं हों वो और अधिक हो, यानी कि हम चीज़ों को और बाहर अपना मार्केट और मजबूत कर पाएँ और चीज़ों को और बाहर भेज पाएँ, तो जिससे क्या होगा, हमारा जो निर्यात की वस्तुएं होंगी उससे हमारा आर्थिक स्थिति मजबूत होगा। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखें विदेशी व्यापार की दिशा क्या है। दोस्तों भारत के व्यापार संबंध विश्व के सभी विकासोन्मुख तथा विकसित देशों से हैं। तो द्विपक्षीय वार्ताओं के माध्यम से आर्थिक एवं व्यापारिक संबंधों में विकसित किए जा रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हमारा जो विश्व के साथ व्यापार है वो विकसित देशों के साथ है। तो दोस्तों यहाँ पर देखें द्विपक्षीय जो वार्ता होती है उसके माध्यम से हमारी आर्थिक और व्यापारिक संबंध और मजबूत किए जा रहे हैं कि किस तरह से हमारा जो आर्थिक और व्यापारिक संबंध है जिससे कि हमारी जो कंडीशन है वो और अच्छी बने। और कई वर्षों के व्यापार के आंकड़ों से ज्ञात होता है कि एशिया और ओसी ओशिनिया भारत के सबसे बड़े ग्राहक हैं। तो दोस्तों हमारे यहाँ अगर देखा जाए तो हमारा जो व्यापार होता है वो सबसे ज़्यादा किसके साथ हो रहा है, एशिया और यूरेशिया। यहाँ पे देखिए ओशिनिया तो कोई जगह है नहीं, यूरेशिया होगी, तो भारत के सबसे बड़े ग्राहक हैं। और इसके पश्चात दोस्तों यूरोप, पूर्वी यूरोप, अमेरिका तथा अफ्रीका का स्थान है। देश में वर्ष 2020-21 में बारह निन्यानवे तीन सौ पचपन करोड़ रुपए का निर्यात हुआ। तो ये आपको आंकड़ा याद रखना है। और जबकि इसी दौरान सोलह तैंतीस दो सौ छियासठ करोड़ रुपए का आयात किया गया। तो जितना हमारे देश में निर्यात कितना हुआ है, यहाँ पे हमारे यहाँ केवल निर्यात हुआ है बारह निन्यानवे तीन सौ पचपन करोड़ का और आयात कितना हुआ सोलह तैंतीस दो सौ छियासठ करोड़ का। यानी कि हमने आयात ज़्यादा रुपए का किया और निर्यात कम रुपए का किया। तो दोस्तों यही बैलेंस हमें बनाकर रखना है और इससे ज़्यादा बल्कि निर्यात हमारा ज़्यादा होना चाहिए था, जितना कि सोलह तैंतीस और दो सौ छियासठ इतना निर्यात होता तब हमारे देश की जो आर्थिक स्थिति होती वो काफ़ी सुदृढ़ होती।
अब दोस्तों आगे चलिए, यहाँ पे हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 44 है, सांस्कृतिक विरासत से आपका क्या आशय है, इसके संरक्षण में अपने सुझाव बिंदुवार दीजिए। दोस्तों सांस्कृतिक विरासत देखिए आपके 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। किसी भी प्रदेश की कला, संस्कृति, पुरातत्व विज्ञान, इतिहास, औषधि, वस्त्र, वाद्य यंत्र, शिक्षा एवं अन्य विशिष्ट साहित्यिक विषयों से संबंधित सामग्री ही सांस्कृतिक विरासत कहलाती है। तो दोस्तों देखिए सांस्कृतिक विरासत क्या होती है, जो प्रदेश की कला है, संस्कृति है, पुरातत्व विज्ञान है, इतिहास है, औषधि है, वस्त्र, वाद्य यंत्र, शिक्षा, अन्य विशिष्ट साहित्यिक विषय जो हैं, ये सब हमारे सांस्कृतिक विरासत है। यानी कि हमारे जो अपने पूर्वजों से मिली हुई हमें जो संपत्ति है, जो यहाँ पे हम कह सकते हैं जो ऐसे गुण हैं जो पुरातत्व विज्ञान से भी संबंधित हैं और साथ ही साथ इतिहास से संबंधित है, औषधि से संबंधित हैं, जो हमारी प्राचीन धरोहर है हम कह सकते हैं, वो सांस्कृतिक विरासत के अंतर्गत आएगी। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे राज्य के पुरातत्व सामग्री एवं स्थलों, स्मारकों के संरक्षण, यथावश्यक पुरास्थलों के उत्खनन, पुरातत्व विषयक प्रकाशन तथा पुरातत्व में पुरास्थलों में लोक रुचि जगाने लोक रुचि जगाने के उद्देश्य से उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में लखनऊ में पुरातत्व विभाग की स्थापना की गई। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या ध्यान रखना है, उन्नीस सौ इक्यावन और लखनऊ से बाहर के इन जनपदों में भी पुरातत्व विभाग की क्षेत्रीय इकाइयाँ स्थापित की गई हैं, जिनमें झांसी, आगरा, गोरखपुर, वाराणसी और प्रयागराज है। तो दोस्तों यहाँ पर पुरातत्व विभाग की स्थापना जो इकाइयाँ हैं, यानी कि जो पुरातत्व विभाग से संबंधित क्षेत्रीय इकाइयाँ की स्थापना यहाँ पे की गई, यानी कि उसके जो ब्रांच है वो बनाए गए हैं। और दोस्तों 27 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को भारत सरकार द्वारा एक अधिसूचना जारी कर राज्य पुरातत्व विभाग को घोषित, स्वतंत्र घोषित करते हुए सचिव संस्कृति विभाग उत्तर प्रदेश शासन के अधीन रखा गया। और दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे संगठन द्वारा अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए प्रदेश के मिर्जापुर, ललितपुर, महोबा और देवरिया जिलों में व्यापक सर्वेक्षण कराए जा रहे हैं। तो दोस्तों देखिए जो भी संगठन है पुरातत्व विभाग का, वो उनका अपना उद्देश्य है कि किस तरह से हमारे उद्देश्यों की पूर्ति हो, यानी कि जो भी हम खनन कर रहे हैं वो कहाँ तक हमारा जो खनन कितना सर्च जो भी कर रहे हैं, खोज जो कर रहे हैं उसमें कितना सफलता मिल रही है। और इसके लिए मिर्जापुर, ललितपुर, महोबा, देवरिया जिला, इन सब में व्यापक सर्वेक्षण कराए जा रहे हैं। और उत्तर प्रदेश इतिहास के अल्पज्ञात पक्षों की जानकारी हेतु संगठन द्वारा मनवाडीह यानी कि सीतापुर में, हुलास खेड़ा लखनऊ, जाजमऊ मूसानगर कानपुर में, शनिचर सुल्तानपुर में, राजा नल का टीला नई डीह एवं भगवान यानी कि सोनभद्र में और मलहर चंदौली में पुरातात्विक उत्खनन कराए जा रहे हैं। तो दोस्तों जी देखिए जो पक्ष की जानकारी नहीं हो पाई है उत्तर प्रदेश के इतिहास के बारे में, जैसे कि आपको पता है कि हर जगह का अपना एक इतिहास होता है, तो जिन पक्षों की जानकारी दोस्तों ये देखिए, जो पुरातत्व विभाग होता है या जो पुरातत्व उत्खनन विभाग होता है, ये खनन क्यों कराता है? क्योंकि यहाँ पर खनन के माध्यम से हमारे अपने प्राचीन इतिहास के विषय में जानकारी मिलती है। तो उत्तर प्रदेश के जो अल्पज्ञ पक्ष हैं, यानी कि अल्पज्ञात पक्ष हैं, जिनके बारे में कम जानकारी है, उन जानकारियों को कलेक्ट करने के लिए ही ये संगठन अलग-अलग क्षेत्रों में खुदाई कार्य करवा रहा है, यानी कि पुरातात्विक उत्खनन कराए जा रहे हैं, जिससे कि उत्तर प्रदेश के बारे में, उत्तर प्रदेश के इतिहास के बारे में अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त हो पाए। आगे चलिए हम लोग देखते हैं गैर सरकारी संगठन से क्या आशय है अथवा गैर सरकारी संगठन से आपका क्या आशय है और समाज के विकास में इसका क्या योगदान। दोस्तों गैर सरकारी संगठन यानी कि यहाँ पे एनजीओ की बात हो रही है और ये आपके 2020 2016 में पूछा गया। दोस्तों गैर सरकारी संगठन एनजीओ से आशय गैर सरकारी संगठन ऐसे व्यक्तिगत संगठन को कहा जाता है जो बिना लाभ के धार्मिक, वैज्ञानिक, सांस्कृतिक, लोकोपकारी, तकनीकी अथवा आर्थिक उद्देश्यों से गठित होते हैं। तो दोस्तों देखिए, जो गैर सरकारी संगठन का मतलब ऐसा संगठन जो कि सरकारी ना हो करके प्राइवेट हो, यानी कि वहाँ पे वो व्यक्तिगत संस्था हो और ये संस्थाएँ लोकहित के लिए कार्य करती हैं, चाहे वो धार्मिक से संबंधित रखती हों या फिर वैज्ञानिक या सांस्कृतिक, इन किसी भी पक्ष से संबंध रख सकती हैं। और दोस्तों ये जो संस्थाएँ गठित होती हैं ये आर्थिक उद्देश्यों से गठित होती हैं, यानी कि तकनीकी अथवा आर्थिक उद्देश्यों से भी गठित हो सकती हैं। तो ऐसे संगठनों में ना तो कोई सरकारी करार होता और ना ही वे प्रत्यक्ष रूप से सरकार के साथ सहभागिता करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर किसी भी तरह से सरकारी यहाँ पे कार्य नहीं होता, यानी कि यहाँ पे व्यक्तिगत रूप से कार्य होता है और, और प्रत्यक्ष रूप से ये सरकार के साथ सहभागिता भी नहीं रखती, यानी कि वो किसी भी सरकार के जो भी योजनाएं होती हैं उससे कोई भी इनका कनेक्शन नहीं होता। वो निष्पक्ष रूप से अपना कार्य करती हैं, अपने तरीके से करती हैं, क्योंकि वो व्यक्तिगत होती हैं, व्यक्तिगत संस्थाएँ होती हैं। अब यहाँ पर देखिए समाज के विकास में गैर सरकारी संगठन का क्या योगदान है। दोस्तों गैर सरकारी संगठन मुख्य रूप से जो भी कार्य करते हैं उन्हें निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। तो दोस्तों देखिए जो गैर सरकारी संगठन होते हैं वो पर्टिकुलर किसी एक उद्देश्य को लेकर कार्य करते हैं। जैसे जो ये संस्थाएँ होती हैं ये किसी रोग को सही से ठीक करने के लिए कार्य कर रही हैं, यानी कि स्वास्थ्य से संबंधित हैं, या फिर जो समाज में बुराइयाँ हैं जैसे दहेज या फिर किसी कारणवश महिला उत्पीड़न, तो अलग-अलग तरह के कार्य करती हैं ये जो एनजीओ होती हैं कि किस तरह से जो भी समाज में बुराइयाँ हैं या समाज में जो भी कुरीतियाँ उनसे लोगों को किस तरह से लड़ना सिखाया जाए।
अब दोस्तों यहाँ पर देखिए पहला क्या है कि स्वास्थ्य संबंधी कार्य। इस उद्देश्य की पूर्ति हेतु संयुक्त राष्ट्र संघ की ओर से विभिन्न संगठन स्वास्थ्य संबंधी कार्यों को कर रहे हैं, जिसमें यूनिसेफ का नाम प्रमुख है। और यूनिसेफ विश्व स्तर पर बच्चों तथा महिलाओं के स्वास्थ्य संबंधी विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों को चला रही है, जिसके दोस्तों यूनिसेफ की ब्रांड मिस्टर प्रियंका चोपड़ा हैं, जिनमें बच्चों के टीकाकरण एवं पोषण संबंधी कार्यक्रम प्रमुख हैं। और इसी प्रकार महिलाओं हेतु प्रसव के पूर्व अथवा प्रसव के उपरांत दी जाने वाली जो भी स्वास्थ्य सेवाएँ हैं और इससे संबंधित जो भी कार्यक्रम ये सारे चलाए जा रहे हैं। और इसके साथ ही विभिन्न स्वास्थ्य संबंधी कार्यक्रम जैसे मलेरिया, पोलियो, कुपोषण एवं अन्य असाध्य रोगों के निवारण संबंधी कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। तो दोस्तों स्वास्थ्य संबंधी देखिए, जिसमें महिलाओं और बच्चों के स्वास्थ्य से संबंधित जुड़ी जो भी बीमारियां उनके विषय में ये जो संस्थाएं ये कार्य कर रही हैं। और साथ ही इसके अलावा जो भी अन्य बीमारियां जैसे मलेरिया और पोलियो, कुपोषण, ये जो असाध्य रोग हैं इस, इसके निवारण के लिए भी कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं इन एनजीओ के माध्यम से। और इसके अलावा दोस्तों देखिए शिक्षा संबंधी कार्य। अब दोस्तों देखिए जो स्वास्थ्य संबंधी कार्य थे ये अधिकतर संयुक्त राष्ट्र संघ की ओर से संगठित थे, जिसमें यूनिसेफ मुख्यतः थी। और दोस्तों इसी तरह से अगर हम देखें तो शिक्षा संबंधी कार्य, तो दोस्तों ये जो एनजीओ होते हैं ये केवल देश स्तर पे कार्य नहीं करते, बल्कि ये धीरे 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 पूरे विश्व स्तर पर कार्य करने लगते हैं। तो दोस्तों इसी तरह हम देखें शिक्षा संबंधी कार्यों में तो वैश्विक परिदृश्य में सुलभ कराने का दायित्व, यानी कि शिक्षा संबंधी कार्यों को वैश्विक स्तर यानी कि पूरे विश्व के स्तर पर आसानी से पूरे विश्व में सबको सुलभ हो शिक्षा, तो संयुक्त संघ की विशेष एजेंसी यूनिस, यूनेस्को निभा रही है। यूनेस्को दोस्तों शिक्षा संबंधी कार्य कर रही है पूरे विश्व स्तर पर, जहां भी शिक्षा से संबंधित अज्ञानता है लोगों के अंदर, जहां पे शिक्षा बिल्कुल नहीं है, वहां पर किस तरह से लोगों के बीच शिक्षा लाया जाए इसके लिए यूनेस्को कार्य कर रही है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए यूनेस्को अंतर्राष्ट्रीय समझ बढ़ाने और देश में, देशों में शिक्षा, विज्ञान, संस्कृति को विकसित करने तथा समुन्नत विकास कार्यों हेतु कृत संकल्पित है, यानी कि अपने कार्य को करने के प्रति संकल्पित है, जहां पर लोगों के बीच विज्ञान, शिक्षा, संस्कृति इन सबको बढ़ावा देने के लिए कार्य कर रही है। यूनेस्को ने शिक्षा के विकास के लिए अल्प विकसित देशों में शिक्षा को जन जन तक पहुंचाने, स्कूल से वंचित बच्चों को पुस्तकें तथा गणवेश उपलब्ध कराने, यानी कि जो भी स्कूल से वंचित बच्चे हैं उनको किसी भी तरह से स्कूल पहुंचाने के लिए जो भी चीज़ें उनके पास उपलब्ध नहीं है, चाहे वो उनकी पुस्तकें हों या फिर उनकी ड्रेस हो या फिर उनके लिए कॉपी किताब हो, ये सब ये संस्थाएं दे रही हैं। और उन्हें स्कूली जीवन में कुपोषण से बचाने संबंधी कार्यक्रमों को बृहद स्तर पर भी अपनाया जा रहा है। तो दोस्तों किसी तरह से वो कुपोषित ना हो, यानी कि कुपोषण का शिकार ना हो, इससे बचाने के लिए भी अलग-अलग तरह के कार्य किए जा रहे हैं। और आज गैर सरकारी संगठनों में यूनेस्को का शिक्षा में किया जा रहा योगदान शैक्षिक समस्याओं के निदान हेतु तो विशेष उल्लेखनीय कदम सिद्ध हुआ है। तो दोस्तों देखिए, यूनेस्को ने जो भी ये उल्लेखनीय कार्य किया है, जो उल्लेखनीय कदम उठाए, इसकी वजह से बहुत सारे देशों में जो शिक्षा का प्रसार प्रसार था वो बहुत ही तीव्र गति से हुआ है, क्योंकि दोस्तों जिनके पास सुलभ साधन नहीं थे, चाहे वो उनकी ड्रेस हो या कॉपी किताब हो या फिर उनसे जो भी कुपोषित बच्चे थे जो उन्हें सही से न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहा था, उनके लिए न्यूट्रिशन उपलब्ध कराना, तो ये सारे कार्य ये संस्थाएँ बहुत ही अच्छी तरीके से कर रही हैं। यानी कि यहाँ पे यूनिस यूनेस्को की बात हो रही है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए खाद्य एवं कृषि विकास संबंधी कार्य। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए इसके पहले हम लोगों ने क्या देखा कि शिक्षा संबंधी कार्य, स्वास्थ्य संबंधी कार्य, तो ये अलग-अलग एनजीओ होते हैं जिनके माध्यम से किसी भी तरह की जो भी बुराइयाँ हैं समाज में, देश में, राष्ट्र में, पूरे विश्व में, उनको जड़ से समाप्त करना, यानी कि देश में इक्वलिटी लानी है, देश को, यानी कि पूरे जो भी देश को नहीं बल्कि पूरे विश्व में जो भी पिछड़े और वंचित वर्ग हैं जो कहीं ना कहीं किसी भी कारण से, आर्थिक समस्याओं की वजह से या फिर किसी भी वजह से अगर वो अपने जीवन में शिक्षा स्वास्थ्य से वंचित हैं तो उनको ये सारी सुविधाएँ उपलब्ध कराई जा रही हैं। और दोस्तों यहाँ पर देखिए हम तीसरे नंबर पर खाद्य एवं कृषि विकास संबंधी कार्य। तो दोस्तों गैर सरकारी संगठनों के विकास में खाद्य तथा कृषि संबंधी कृषि विकास संबंधी कार्य भी निरंतर किए जा रहे हैं। तो दोस्तों देखिए ये जो एनजीओ हैं ये कृषि में भी सुधार लाने के लिए कार्य कर रहे हैं। भारत के तराई प्रदेशों को कृषि योग्य बनाने, ऊसर बंजर भूमि को कृषि योग्य बनाने, सिंचाई के साधनों को विकसित करने तथा खाद्य समस्याओं को व्यवस्थित करने, राजस्थान की भूमि क्षरण को रोकने और खाद्य एवं कृषि संगठन यानी कि एफ ए ओ ने अपनी प्रमुख भूमिका निभाई है। तो दोस्तों जिससे कि कृषि का जो स्तर है वो सुदृढ़ हो। यह संगठन कृषि विकास के लिए निरंतर प्रयासरत है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। तो फ्रेंड्स यहाँ पर एफ ए ओ का फुल फॉर्म होगा फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। तो दोस्तों इसने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है खाद्य एवं कृषि विकास से संबंधित, क्योंकि दोस्तों जहाँ पर कृषि योग्य भूमि नहीं थी उसके लिए इसने कार्य किया, और जो ऊसर बंजर भूमि थी उसके लिए इसने कार्य किया, और साथ ही साथ सिंचाई के साधनों को विकसित करने के लिए कार्य किया, जहाँ पे नहरों के लिए और साथ ही साथ अगर नलकूप की व्यवस्था के लिए, तो ऐसे बहुत सारे कार्य किए जा रहे हैं फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो दोस्तों यहाँ पर हमने देखा कि स्वास्थ्य से संबंधित जो संस्था है वो क्या है, यूनेस्को है। और इसके अलावा यहाँ पर हमने स्वास्थ्य से संबंधित जो संस्था है वो क्या है दोस्तों, वो है यूनिसेफ। यहाँ पे स्वास्थ्य संबंधित संस्था यूनिसेफ और शिक्षा संबंधी संस्था यूनेस्को जो एनजीओ के रूप में कार्य कराती हैं और जिससे कि जो भी विश्व के किसी भी कोने में जो भी इनसे संबंधित जो भी समस्याएँ रहती हैं उसके निराकरण के लिए ये कार्य करती हैं। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, भारत की जनसंख्या नीति पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ये आपके 2016 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, भारत की जनसंख्या नीति। दोस्तों भारत की जनसंख्या नीति के प्रमुख बिंदु निम्न प्रकार है। पहला यहाँ पे परिवार कल्याण से संबंधित चिकित्सा सेवाओं तथा पुनर्जन्म योज पुनर् पुनर्जनन योग्य बनाने वाली सेवाओं की निःशुल्क व्यवस्था करना। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए परिवार कल्याण से संबंधित चिकित्सा सेवाएं कि किस तरह से परिवार कल्याण जो चिकित्सा सेवाएं उसको उपलब्ध कराएं और साथ ही साथ पुनर्जनन योग्य बनाने वाली जो सेवाएं हैं उसको निःशुल्क निःशुल्क बनाया जाए। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे देखिए दूसरा जनसंख्या नीति के अंतर्गत ये प्रमुख बिंदु है दोस्तों, जिसमें परिवार कल्याण से संबंधित चिकित्सा होगी, जिसमें लोग अपने पर, जो परिवार है उसको सीमित रख पाएंगे और माता माता तथा बच्चे के स्वास्थ्य संबंधी कार्यक्रम को महत्व दिया जाएगा। और तीसरे पर लड़का तथा लड़की के विवाह आयु क्रमशः 21 से 18 वर्ष करना, यानी कि लड़के और लड़की की जो आयु पहले निर्धारित थी उससे उस आयु को बढ़ा दिया गया, 21 और 18 कर दिया गया है। अब यहाँ पर देखिए नंबर फोर है, राज्य सरकारों को दी जाने वाली केंद्रीय सहायता का आठ प्रतिशत विशेष रूप से परिवार कल्याण कार्य कार्यों के निष्पादन तथा सफलता से संबंधित करना। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए राज्य सरकार को जो दी जाने वाली केंद्रीय सहायता आठ प्रतिशत वो विशेष रूप से परिवार कल्याण कार्यों के निष्पादन और सफलता से संबंधित होनी चाहिए। और यहाँ पर देखिए नंबर फाइव पर परिवार कल्याण कार्यक्रमों को बढ़ावा देने के लिए केंद्रीय तथा राज्य सरकारों द्वारा प्रचार किया जाएगा। तो दोस्तों ये प्रमुख जनसंख्या नीति है जहाँ पर राज्य और केंद्र दोनों मिल करके ही जनसंख्या नीति का निर्धारण करते हैं कि किस तरह से जनसंख्या को कंट्रोल करने के लिए अलग-अलग उपाय अपनाए जाएं, चाहे वो परिवार कल्याण से संबंधित हो या फिर लड़कियों और लड़कों के विवाह की आयु से संबंधित हो, या फिर हम कह सकते हैं जो भी परिवार कल्याण कार्यक्रम में जो प्रचार प्रसार करना है, ये सारी नीतियाँ केंद्र और राज्य दोनों मिलकर के बनाती हैं। और दोस्तों इसमें जनसं-, भारत की जनसंख्या नीति के ये प्रमुख बिंदु भी हैं जिसमें केंद्र और राज्य मिलकर के किसी भी परिवार कल्याण से संबंधित या जनसंख्या को नियंत्रण करने से संबंधित नीतियाँ निर्धारित होती हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, कृषि को भारतीय अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्यों कहा जाता है? दोस्तों जैसा कि आपको पता है कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था का मूल आधार है, क्योंकि भारत का, भारत जो है एक कृषि प्रधान देश है और यहाँ सड़सठ प्रतिशत जनसंख्या कृषि पर आधारित है, कृषि संबंधी कार्यों में संलग्न है। चीन को छोड़कर भारत ही विश्व का ऐसा देश है जहाँ जनसंख्या का इतना बड़ा भाग कृषि में लगा हुआ है, क्योंकि दोस्तों चीन के अलावा जो भारत की जनसंख्या वो विश्व की दूसरे नंबर की जनसंख्या है और इतनी बड़ी जनसंख्या होने के बाद भी अधिकतर लोग कृषि कार्य कर रहे हैं और यहाँ जनसंख्या को भोजन, पशुओं को चारा, कारखानों को कच्चा माल कृषि से ही प्राप्त होता है। और दोस्तों हमारा औद्योगिक ढांचा कृषि के मजबूत आधार पर ही टिका हुआ है। तो हमारा जो औद्योगिक ढांचा है उसमें कृषि का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है, क्योंकि दोस्तों अधिकतर हमारे यहाँ के जो भी औद्योगिक धंधे हैं वो कृषि पर ही आधारित हैं। अब दोस्तों आगे चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 48 है, हरित क्रांति से आपका क्या अभिप्राय, इसके मुख्य घटक क्या क्या हैं। दोस्तों देखिए भारत में कृषि उत्पादन तथा प्रति हेक्टेयर उपज में वृद्धि हेतु किए जा रहे जो भी संगठित प्रयास हैं उसे क्या कहा जा रहा है, हरित क्रांति कहा जा रहा है। दोस्तों भारत में जो भी कृषि उत्पादन हो रहा है यानी कि प्रति हेक्टेयर में जो उपज है उसमें कितनी वृद्धि हो रही है, इस वृद्धि के लिए जो संगठित प्रयास किए जा रहे हैं इसी प्रयास को हम क्या कह रहे हैं, हरित क्रांति कह रहे हैं। और भारत में निम्नलिखित कारणों से इसका विस्तार आवश्यक है। क्यों आवश्यक है दोस्तों, चलिए देखते हैं। इसमें पहला है बढ़ती जनसंख्या की उदर पूर्ति के लिए खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि करने। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है हमारे देश की जनसंख्या बढ़ रही है और उनके जनसंख्या के अधिक जनसंख्या रहेगी तो अधिक खाद्यान्न भी चाहिए, क्योंकि पेट भरने के लिए तो खाना खाना ही पड़ता है, तो उसके लिए अधिक खाद्यान्न पूर्ति हो इसके लिए भी हरित क्रांति आवश्यक है दोस्तों, यानी कि हमारा उत्पादन जो खाद्यान्न उत्पादन है उसमें वृद्धि होना चाहिए। और दूसरा क्या है, कृषि पर आधारित उद्योगों को अधिकाधिक मात्रा में कच्चा माल उपलब्ध कराने के लिए भी हरित क्रांति आवश्यक है। दोस्तों देखिए जो भी हमारे उद्योग धंधे जो कृषि पर आधारित हैं उनके लिए अधिक से अधिक कच्चा माल तभी उपलब्ध हो पाएगा जब हरित क्रांति रहेगी, यानी कि जो उपज है वो अधिक से अधिक प्रति हेक्टेयर बढ़ेगी। अब यहाँ पर देखिए नंबर तीसरा है, कृषि का पदार्थों का अधिकाधिक उत्पादन था उसके निर्यात से विदेशी मुद्रा प्राप्त करने हेतु। और यहाँ पर देखिए नंबर फोर है, देश की अर्थव्यवस्था सुदृढ़ करने हेतु भी जो हरित क्रांति है वो आवश्यक है। दोस्तों देखिए अधिक से अधिक उत्पादन हो जिससे कि हम चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा निर्यात करेंगे तो निर्यात करने के बाद हमारे यहाँ विदेशी मुद्रा आएगी और दोस्तों साथ ही साथ देश की जो अर्थव्यवस्था है वो सुदृढ़ होगी। जैसा कि हमने इसके पहले पढ़ा कि जो निर्यात और आयात है उसमें जब संतुलन रहेगा और हमारे यहाँ निर्यात अधिक होगा आयात कम होगा तो कहीं ना कहीं हमारी जो अर्थव्यवस्था है वो सुदृढ़ होगी।
तो दोस्तों आगे चलिए देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, विकासशील देशों में साक्षरता दर की कमी के क्या कारण हैं? दोस्तों विकासशील देशों में साक्षरता दर की कमी के कारण, दोस्तों साक्षरता दर में कमी का प्रमुख कारण है जनसंख्या वृद्धि, और जनसंख्या अधिक होने के कारण सभी लोगों को शिक्षा सुलभ हो पाना काफ़ी कठिन है। और दोस्तों विकासशील देशों की आर्थिक स्थिति भी सुदृढ़ नहीं है। दोस्तों ये सारी चीज़ें आप बहुत ही अच्छे से डिटेल खुद कर सकते हैं कि दोस्तों जब जनसंख्या अधिक होगी तो कहीं ना कहीं उनके लिए शिक्षा सुलभ कराना, उनके लिए सारे चीज़ें अवेलेबल करना काफ़ी कठिन कार्य होगा। और दोस्तों जिसमें आवश्यकता जो होती है आवश्यकता शिक्षा के लिए वो व्यय नहीं हो पाता, क्योंकि दोस्तों जब जितना हमारी आर्थिक स्थिति होगी उसी के अकॉर्डिंग ही हम शिक्षा पे व्यय करते हैं। तो अगर हमारी इकोनॉमिक कंडीशन सही नहीं है तो हम शिक्षा पर व्यय नहीं कर पाते हैं। और देश की जनसंख्या के अनुपात में ना तो विद्यालय हैं और ना ही शिक्षक हैं, जिससे शैक्षिक स्तर में वृद्धि नहीं हो पा रही है। दोस्तों विकासशील देश शैक्षिक संसाधनों के अभाव में साक्षरता के लक्ष्य को प्राप्त करने में असफल हो रहे हैं। दोस्तों देखिए जितना शैक्षिक संसाधन हमारे यहाँ होना चाहिए वो संसाधन हमें उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं, जिसकी वजह से ही जो साक्षरता दर है उस साक्षरता दर का जो लक्ष्य निर्धारित किया गया उस लक्ष्य को प्राप्त करने में हम असफल हो रहे हैं। तो दोस्तों ये विकासशील देशों में साक्षरता दर की कमी का कारण है, जहाँ पे आर्थिक स्थिति भी आ रही है, साथ ही जनसंख्या वृद्धि भी हो रही है, तो और साथ ही यहाँ पे जो शैक्षिक संसाधन होने चाहिए वो भी नहीं हो पा रहे हैं। तो ये सब कारण होने की वजह से ही विकासशील देशों में साक्षरता दर की कमी हो रही है। अब यहाँ पर हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, गुट निरपेक्षता की नीति क्या है, इसके प्रवर्तक कौन थे और इसका प्रथम सम्मेलन कब और कहाँ आयोजित किया गया। दोस्तों यहाँ पर देखिए गुट निरपेक्षता की नीति, गुट निरपेक्षता की नीति क्या है? पहला है इसमें साम्राज्यवाद एवं उपनिवेशवाद का विरोध करना। तो दोस्तों जो साम्राज्यवाद या उपनिवेश बनाते हैं जो भी देश उन, उनका विरोध करना, यानी कि उपनिवेशवाद नहीं होना चाहिए, किसी भी देश पर किसी भी देश का आधिपत्य नहीं होना चाहिए, बल्कि वो देश स्वतंत्र होना चाहिए, हर एक देश स्वतंत्र होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर देखिए नंबर दूसरा है शांति व्यवस्था हेतु प्रयास किया जाना चाहिए। और दोस्तों तीसरा क्या कह रहा है कि राष्ट्रवाद, संप्रभुता तथा आत्मसम्मान की रक्षा की जाए। तो राष्ट्रवाद और साथ ही संप्रभुता यानी कि लोकतंत्र और आत्मसम्मान प्रत्येक देश का विश्व में सब एक दूसरे का सम्मान करें, यानी कि कोई भी किसी की आलोचना या या फिर हम कह सकते हैं किसी को नीचा ना दिखाए। और यहाँ पर देखिए नंबर फोर है आर्थिक विकास हेतु प्रयास किए जाएं। इसके प्रवर्तक भारत के प्रधानमंत्री नेहरू, इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो, मिस्र के राष्ट्रपति नासिर और युगोस्लाविया के राष्ट्रपति मार्शल टीटो थे। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर गुट निरपेक्षता की जो नीति बनी उसमें भारत के प्रधानमंत्री इसके प्रवर्तक नियुक्त थे और जो कि उस समय नेहरू जी थे, और इंडोनेशिया के राष्ट्रपति थे सुकर्णो, और मिस्र के राष्ट्रपति नासिर और युगोस्लाविया के राष्ट्रपति मार्शल टीटो। तो दोस्तों गुट निरपेक्षता आंदोलन का प्रथम सम्मेलन जो हुआ था वो 1961 ईस्वी में युगोस्लाविया के बेलग्रेड में हुआ था। तो दोस्तों ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है जिनको आपको याद रखना है। इसमें जो गुट निरपेक्षता का जो आंदोलन था इसका प्रथम सम्मेलन हुआ था 1961 ईस्वी में। कहाँ हुआ था? युगोस्लाविया के बेलग्रेड में। और इसके प्रवर्तक पंडित जवाहरलाल नेहरू थे और इसके इसमें और भी सदस्य थे जिसमें इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो थे, मिस्र के राष्ट्रपति नासिर थे और युगोस्लाविया के राष्ट्रपति मार्शल टीटो। हमारे देश के प्रधानमंत्री के अलावा तीन अदर देश के राष्ट्रपति शामिल थे। क्लियर, इतना आपको याद रखना है। इंडोनेशिया सुकर्णो और मिस्र नासिर और युगोस्लाविया मार्शल टीटो, ये तीनों राष्ट्रपति हैं। इस तरह से आप याद कर लीजिएगा। दोस्तों मैंने आपको बार बार ये कहा कि जब भी हम लोग पढ़ें तो आप एक कॉपी और पेन लेके पढ़िए और जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट आए उसको आप लिखते चलिए। इससे आप लिखने की वजह से आपको एग्जाम में ये सारी चीज़ें याद रहेंगी अगर इस तरह के क्वेश्चन आते हैं तो। क्वेश्चन नंबर 51 देखते हैं, भारत सरकार द्वारा चलाई गई स्वरोजगार योजना क्या है बताइए। दोस्तों भारत सरकार द्वारा चलाई गई स्वरोजगार योजनाओं में देखिए प्रधानमंत्री रोजगार योजना, जिसमें देखिए इसका शुभारंभ आठवीं योजना के अंतर्गत शिक्षित बेरोजगार युवकों को कारोबार की लघु इकाइयों को स्थापित करने के लिए अनुदान के रूप में कुछ धन देने की व्यवस्था हेतु किया गया था ये। तो प्रधानमंत्री रोजगार योजना के अंतर्गत लघु इकाइयों को स्थापित करने के लिए, यानी कि जिसे हम कहेंगे कुटीर उद्योगों को स्थापित करने के लिए कुछ धन देने की व्यवस्था की गई थी। दोस्तों इसमें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए 22.5 प्रतिशत और पिछड़े वर्गों के लिए 27 प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई थी। ये भी आप याद रखिएगा। यानी कि ये जो प्रधानमंत्री रोजगार योजना थी इसके अंतर्गत अनुसूचित जाति के लिए इतने प्रतिशत धन आवंटित रखे गए, यानी कि बाईस दशमलव पाँच प्रतिशत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए, एस सी एस टी के लिए और ओबीसी के लिए 27 प्रतिशत। क्लियर आरक्षण की व्यवस्था की गई थी कि यानी इतने परसेंट प्रधानमंत्री रोजगार योजना पे जो भी धन खर्च हो रहा है 27 परसेंट उसमें ओबीसी को मिलेगा और 22 percent S point twenty two point five percent S C S T को मिलेगा। तो ये प्रधानमंत्री रोजगार योजना के अंतर्गत, जिसमें बेरोजगार जो युवा हैं उनके लिए कारोबार के लिए उनके किसी भी तरह का वो कारोबार शुरू कर सकते हैं, उसके लिए उन्हें अनुदान दिया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए नेहरू रोजगार योजना क्या थी। अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में सारी बेरोजगार युवकों को लघु उद्योगों की स्थापना हेतु सहायता प्रदान करने के लिए इस योजना का शुभारंभ किया गया था। तो दोस्तों 1989 में जो शहर के बेरोजगार युवा थे उनके लिए कुटीर उद्योग यानी कि लघु उद्योग स्थापित करना है, तो उनके लिए ये योजना थी जहां पर वो इस योजना द्वारा शहरी निर्धन व्यक्तियों हेतु मूल सुविधाओं की व्यवस्था कर मजदूरी संबंधी रोजगार भी उपलब्ध कराया गया था। अब यहाँ पर हम देखेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 52 है, जनसंख्या घनत्व ज्ञात करने का सूत्र लिखिए। दोस्तों जनसंख्या का घनत्व साधारणतः किसी क्षेत्र की कुल जनसंख्या को उसके क्षेत्रफल से विभाजित करके किया जाता है। तो दोस्तों देखिए जनसंख्या जो घनत्व होता है यानी कि किसी भी पर्टिकुलर क्षेत्र में उसकी जो जनसंख्या निवास कर रही है उसी से ही उसके क्षेत्रफल से उसको विभाजित किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर सूत्र देखिए, जनसंख्या घनत्व का मतलब होता है कुल देश की कुल जनसंख्या बटे देश का कुल क्षेत्रफल, यानी कि किसी भी देश की या किसी भी पर्टिकुलर क्षेत्र की जो कुल जनसंख्या है और उसका जो कुल क्षेत्रफल है, तो यहाँ पे कुल जनसंख्या बटे कुल क्षेत्रफल हो जाएगा, वही जो निकल करके आएगा वो जनसंख्या घनत्व कहलाएगा। यानी कि उस कुल क्षेत्र में जो जितनी जनसंख्या निवास कर रही है वही जनसंख्या घनत्व हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे भारत में कितने प्रतिशत लोग गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर एक क्वेश्चन और हम लोगों ने पढ़ा था कि जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक कहाँ का है, तो वो था बिहार का। हमने आपके वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन में आई थिंक पढ़ा था। और चलिए आगे देखते हैं, और आपके सीरीज में गलत आंसर उसका दिया था। क्वेश्चन नंबर 53 देखें, भारत में कितने प्रतिशत लोग गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करते हैं। दोस्तों भारत में 29.8 प्रतिशत जनसंख्या गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करती है। दोस्तों देखिए भारत में 29.8 प्रतिशत बिलो पॉवर्टी लाइन यानी कि गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करने वाले लोग हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए जन्म दर और मृत्यु दर में क्या अंतर है। तो दोस्तों देखिए जन्म दर क्या होती है, यानी कि प्रति हजार व्यक्ति के पीछे कितने बच्चे जन्म ले रहे हैं, और मृत्यु दर क्या होती है कि प्रति हजार व्यक्ति के पीछे कितने लोग मर रहे हैं। तो प्रति हजार व्यक्तियों के पीछे जन्म लेने वाले बच्चों की कुल संख्या जन्म दर कहलाती है। और जबकि किसी क्षेत्र या प्रदेश विशेष में एक वर्ष की अवधि में प्रति हजार जनसंख्या पर मरने वालों की संख्या को मृत्यु दर कहते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए प्रति हजार व्यक्तियों के पीछे जन्म लेने वाले बच्चों की कुल संख्या जन्म दर कहला रही है। और जबकि किसी क्षेत्र या प्रदेश विशेष में एक वर्ष की अवधि में, यहाँ पे एक वर्ष की अवधि रहेगी और किसी क्षेत्र विशेष में देखा जाए कि उस क्षेत्र विशेष में एक वर्ष के अंतराल पर प्रति एक हजार जनसंख्या में कितने लोगों की मृत्यु हो रही है, वही क्या कहलाती है, मृत्यु दर कहलाती है। तो आपको दोस्तों इस तरह से शॉर्ट याद कर लेना कि एक हज़ार व्यक्तियों पे जो जन्म दर है वो एक हज़ार व्यक्तियों पे जो जन्म है वो जन्म दर कहलाती है और एक हज़ार व्यक्तियों पर एक साल में पर्टिकुलर किसी क्षेत्र में जो व्यक्तियों की मृत्यु दर है वो मृत्यु दर कहलाती है। क्लियर? अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 55 है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली प्रणाली के दो उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। सार्वजनिक वितरण प्रणाली के उद्देश्य दोस्तों देखिए यहाँ पे पहला, खाद्यान्न के प्राथमिक उत्पादकों को उनकी उपज की उचित कीमत प्रदान करना। तो जो भी खाद्यान्न है उनके जो प्राथमिक उत्पादक है उनकी जो उपज हो रही है उसकी उचित कीमत प्रदान करना। और दूसरा क्या, सारे देश में सरकारी नियंत्रण वाले केंद्रों तथा उचित मूल्यों की दुकानों द्वारा सार्वजनिक वितरण प्रणाली को प्रभावी बनाना। सार्वजनिक वितरण प्रणाली का क्या मतलब दोस्तों कि जो खाद्यान्न है उनको उचित मूल्य पर और एक नियंत्रण वे में, सरकारी नियंत्रण वे में, जिससे कि जो खाद्यान्न है वो पूरे देश में उचित मात्रा में, उचित मूल्य में सारे देशवासियों तक पहुंचे। यानी कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली का मतलब है कि सब, सभी तक खाद्यान्न की पूर्ति करना उचित मूल्य में। और दोस्तों यहाँ पर देखिए देश, सारे देश में सरकारी नियंत्रण वाले केंद्रों पर तथा उचित मूल्यों की दुकानों द्वारा, यानी कि एक समर्थन मूल्य निर्धारित किया जाएगा। समर्थित मूल्य आपने सुना होगा, और उसी समर्थित मूल्य उस दुकान का निर्धारित होता है कि वहाँ पर इस, ये ये वस्तुएं इतने ही मूल्य पर मिलेंगी, जिससे कि जो भी देश की जनता वो समर्थित मूल्य पर अपने जो भी आवश्यकताएं हैं, जो भी खाद्यान्न की आवश्यकता है उसको पूरा कर पाएंगी। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 56 है, भारत में बेरोजगारी का प्रमुख कारण क्या है? तो दोस्तों भारत में जनसंख्या वृद्धि बेरोजगारी का प्रमुख कारण है। इतनी विशाल जनसंख्या वाले देश में सभी लोगों को रोजगार मिलना असंभव है और अशिक्षित, अशिक्षा भी बेरोजगारी का एक कारण है। दोस्तों देखिए देश में बढ़ती जनसंख्या ही बेरोजगारी का प्रमुख कारण है और दोस्तों सभी लोगों को रोजगार मिलना भी असंभव है, इसलिए खुद का रोजगार करना ही सबसे अधिक उचित होता है, क्योंकि दोस्तों समय तो धीरे-धीरे निकलता जा रहा है। तो यहाँ पर जब भी हमें रोजगार तो चाहिए, लेकिन उसके साथ-साथ आपको खुद सेल्फ डिपेंड भी होना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप रोजगार के भरोसे बैठे रहिए। दोस्तों अशिक्षा भी बेरोजगारी का एक प्रमुख कारण है। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 57 है, भारत में आतंकवादी घटनाओं के तीन ज्वलंत उदाहरण दीजिए। मुंबई बम विस्फोट, ताज होटल कांड, ये तो आपको पता ही है। गुजरात के अक्षरधाम मंदिर पर आक्रमण, गोधरा ट्रेन कांड।
और इसके अलावा दोस्तों आपको आतंकी घटनाओं में अगर हम देखें तो जो हमारे जवानों पर जो हमला हुआ था जिसमें पूरे गाड़ी को आतंकियों ने उड़ा दिया था, तो ये भी एक ज्वलंत उदाहरण है आतंकी घटनाओं का। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 58 है, गरीबी दूर करने के लिए भारत में कौन सा कार्यक्रम चलाया जा रहा है? दोस्तों गरीबी दूर करने के लिए भारत में निम्नलिखित कार्यक्रम चलाए गए हैं। इसमें देखिए समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम, जिसमें आईआरडीपी गरीबी निवारण कार्यक्रम की शुरुआत छठवीं पंचवर्षीय योजना में की गई थी और इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य उपेक्षित परिवारों को गरीबी रेखा से ऊपर उठाना और उनके लिए स्वरोजगार के अवसर उपलब्ध कराना। दोस्तों देखिए इसमें एक क्वेश्चन आपको इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि किस पंचवर्षीय योजना का जो मुख्य उद्देश्य था वो गरीबी रेखा से ऊपर उठाना था, जो भी उपेक्षित परिवार है उनको गरीबी रेखा से ऊपर उठाना था। दोस्तों यहाँ पे छठवीं पंचवर्षीय योजना है और आईआरडीपी समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम के द्वारा गरीबी निवारण कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी छठवीं पंचवर्षीय योजना में, ये भी आप ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 59 है, प्राकृतिक संसाधनों का क्या तात्पर्य है, किन्हीं दो खनिजों का उल्लेख कीजिए। तो दोस्तों देखिए प्राकृतिक संसाधन से आशय जो संसाधन प्रकृति से प्राप्त होते हैं उन्हें प्राकृतिक संसाधन कहा जाता है, जैसे पेड़ पौधे, खनिज पदार्थ, जल, पर्वत, खनिज तेल आदि। तो दोस्तों प्राकृतिक संसाधन में हम देखें तो जो हमें प्रकृति के द्वारा प्राप्त होते हैं, जो संसाधन हमें जैसे कि पेड़ पौधे, ये भी प्राकृतिक संसाधन के अंतर्गत आएंगे। खनिज पदार्थ ये भी हमें प्रकृति के द्वारा मिलता है। जल, पर्वत, खनिज तेल, ये सब प्राकृतिक संसाधन है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए भारत में बॉक्साइट का वितरण कहाँ पे है, तो ये ये भी प्राकृतिक संसाधन है। दोस्तों बॉक्साइट कहाँ पे पाया जाता है? झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात में। और भारत में मैंगनीज का वितरण किस तरह से है? मैंगनीज का वितरण यहाँ पे उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र में। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए निम्न पर टिप्पणी लिखिए। इसमें देखिए सांप्रदायिकता, जातिवाद, गरीबी, साक्षरता, आतंकवाद और सार्वजनिक वितरण प्रणाली, विविधता में एकता। यहाँ पे देखिए दोस्तों सांप्रदायिकता ये आपके 2018 में पूछा गया है और आतंकवाद ये आपके 2018 में पूछा गया। दोनों ही मैंने आपको सॉल्व कराया है। 2018 का जो प्रश्न पत्र सॉल्व कराया उसमें मैंने आपको बताया भी है। और सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो कि अभी हम लोगों ने पढ़ा, जिसमें किसी भी चीज़ का समर्थित मूल्य सरकार निर्धारित करती है और एक नियंत्रण वे में सारे देशवासियों तक उस जो भी खाद्यान्न वस्तुएं उसको उपलब्ध कराती है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली का मतलब यही होता है। और विविधता में एकता। तो दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पे सांप्रदायिकता क्या होती है।
दोस्तों, सांप्रदायिकता एक संकीर्ण मनोभावना है। सांप्रदायिकता में क्या होता है कि जो व्यक्ति होते हैं, जो लोग होते हैं, वो धर्म के आधार पर या फिर हम कह सकते हैं अपने आर्थिक या राजनीतिक स्वार्थों को पूर्ति करने के लिए ही एक संप्रदाय का निर्माण करते हैं, जहाँ पर वो एक संप्रदाय का मतलब एक समूह जो कि किसी पर्टिकुलर एक, यहाँ पे हम कह सकते हैं धर्म से भी संबंधित हो सकता है या फिर राजनीतिक पार्टी से भी संबंधित हो सकता है या फिर हम कह सकते हैं आर्थिक पक्ष से भी संबंधित हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए, जो एक धर्म या संप्रदाय के लोगों में अपने आर्थिक और राजनीतिक स्वार्थों को पूर्ति करने हेतु पाई जाती है सांप्रदायिकता, और उसके फलस्वरूप समाज में विभिन्न धार्मिक समूहों, तनाव एवं संघर्ष पैदा हो जाते हैं। दोस्तों, क्या होता है कि जब ये संप्रदाय बनते हैं तो कहीं ना कहीं धर्म के आधार पर बनेंगे, तो जिससे ना लोगों के अंदर अपने अपने धर्म को लेकर के एक, यहाँ पे हम कह सकते हैं एक प्राइड की भावना आ जाती है। अपने अपने ही धर्म को लोग गौरवान्वित महसूस करते हैं और दूसरे धर्म को निगलेक्ट करते हैं, और जिसकी वजह से कहीं ना कहीं विवाद होते हैं और इसकी वजह से तनाव और संघर्ष भी होता है। दोस्तों, सांप्रदायिकता की भावना लोकतंत्र के आधारभूत सिद्धांतों के विपरीत होती है। तो जो सांप्रदायिकता होती है कहीं ना कहीं लोकतंत्र के जो आधारभूत सिद्धांत है, जहाँ पर लोकतंत्र में सबका समान अधिकार होता है, सब सारे लोग समन, एक तरह से समन्वय के साथ रहते हैं, समानता के साथ रहते हैं, विश्व विश्व बंधुत्व की भावना भी यहाँ पे देखने को मिलती है, भाईचारे की भावना जिसे हम कहेंगे। तो लेकिन दोस्तों, ये जो सांप्रदायिकता होती है ये सब इन सब चीज़ों से परे होती है, क्योंकि यहाँ पर लोग अपने ही धर्म, अपने ही क्षेत्र, अपने ही लोगों की हित की बात करते हैं। और दोस्तों यहाँ पर हम देखें, वास्तव में मानव की यह प्रवृत्ति उसे बर्बर समाज में प्रवेश कराती है। तो दोस्तों देखिए, बर्बर समाज का क्या मतलब कि लोग अपने संप्रदाय को लेकर के इतने ज़्यादा यहाँ पे हम कह सकते हैं इतने ज़्यादा सचेत रहते हैं कि उन्हें और किसी धर्म समुदाय या कह सकते हैं हम यहाँ पे किसी भी चीज़ से कोई मतलब नहीं होता। यहाँ पे बस अपने ही लोगों के हित की बात करते हैं, अपने ही संप्रदाय के लोगों के लिए कार्य करते हैं, लोगों के लिए कार्य करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, धर्म निरपेक्षता और सर्वधर्म समभाव पर लोकतंत्र आधारित होता है। हमारे देश में सांप्रदायिकता के कारण ही सामाजिक विकास बाधित होता है। दोस्तों देखिए, हमारा जो देश है वो विविधताओं से भरा देश है, लेकिन दोस्तों जब यहाँ पर संप्रदाय की बात आती है तो संप्रदाय की वजह से कहीं ना कहीं जो सांप्रदायिकता है इसकी वजह से जो हमारा सामाजिक विकास है, जहाँ पर अलग-अलग संप्रदाय बन जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो सामाजिक विकास है वो रुक जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे जातिवाद।
दोस्तों, जातिवाद में हम देखें तो जातिवाद संसार के समस्त देशों में जातिवाद किसी न किसी रूप में विद्यमान रहा, रहता है। दोस्तों, भारत में जाति व्यवस्था की उत्पत्ति वर्ण व्यवस्था के फलस्वरूप हुई है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि वर्ण व्यवस्था में आपने देखा होगा कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र और इसी के आधार पर जातियां बनी। तो दोस्तों, प्रारंभ में वर्ण व्यवस्था का आधार कर्म था, किंतु बाद में इसका आधार जो हो गया वो जन्म हो गया। पहले लोग जो वर्ण व्यवस्था थी वो कर्म के आधार पर होती, यानी कि जो जिस तरह का कर्म कर रहा उसी के आधार पर उसका वर्ण निर्धारित होता था। लेकिन जब बाद में ये जो व्यवस्था बनी ये जन्म के आधार पर बनी। तो आरंभ में जाति व्यवस्था श्रम विभाजन के सिद्धांत पर आधारित थी। तो पहले जो जाति व्यवस्था थी वो कार्यों के आधारित, कार्यों के आधार पर होती थी, यानी कि जो जिस तरह का कार्य कर रहा उसी के आधार पर उसकी जाति बन जाती थी। लोग अपना जातिगत कार्य पूर्ण कौशल के साथ करते थे, जिससे सुदृढ़ अर्थव्यवस्था का जन्म हुआ। और स्वाधीनता के पश्चात जाति व्यवस्था में अस्पृश्यता की भावना का समावेश हो गया, जो भारतीय लोकतंत्र के समक्ष एक चुनौती है। दोस्तों देखिए, भारतीय, भारत जो है वो एक लोकतंत्रात्मक देश है, लेकिन दोस्तों जब जाति व्यवस्था में अस्पृश्यता की भावना आ गई, यानी कि छुआछूत की भावना आ गई, तो कहीं ना कहीं देश में जो लोकतंत्र है इसके समक्ष एक चुनौती हो गई कि कहाँ पर कैसे लोगों के मन में जो जाति व्यवस्था बैठी हुई है उसको किस तरह से निकाला जाए, जहाँ पे जो जाति व्यवस्था है वो जन्म के आधार पर निर्धारित होगी। यानी कि अगर हम पर्टिकुलर एक जाति में पैदा हो गए, चाहे हमारे कर्म कितने भी अच्छे हों, चाहे हम कितना भी उच्च कार्य कर लें, लेकिन हम उसी जाति से ही गिने जाएंगे। दोस्तों, मैंने एक निम्न स्तर के, निम्न जाति से संबंधित एक आईएएस व्यक्ति का इंटरव्यू सुना था। दोस्तों देखिए, जब वो बता रहे थे कि हमारे देश में जाति व्यवस्था इस तरह से व्याप्त है कि जब वो इतने अच्छे पोस्ट पर भी थे, फिर भी उनको अगर किसी उच्च श्रेणी का, उनका पीओ या फिर उच्च श्रेणी का कोई उनका चपरासी वगैरह जिसे हम कहेंगे प्यून, अगर उससे कभी वो पानी देने को कहते थे तो वो नहीं देता था। इस तरह से जाति व्यवस्था थी। दोस्तों, कर्म इतने अच्छे होने के बाद भी कि आज वो इतने उच्च श्रेणी पर, उच्च अधिकारी पोस्ट पर हैं, फिर भी उन्हें जाति के आधार पर उन्हें कोई एक गिलास पानी देने को तैयार नहीं। तो एक तरह से ये होती है जाति व्यवस्था, जहाँ पर हम अपने कर्म के आधार पर भी अपने जाति को नहीं बदल पा रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे नंबर थ्री है गरीबी।
दोस्तों, गरीबी में देखिए, गरीबी का आशय उस सामाजिक अवस्था से है जिसमें समाज के एक वर्ग के लोग अपने जीवन की बुनियादी आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाते हैं और तीव्र जनसंख्या वृद्धि एवं प्राकृतिक संसाधनों की कमी से भी गरीबों की जनसंख्या में लगातार बढ़ोतरी हुई है। दोस्तों, अफ्रीका एवं कुछ एशियाई देशों में प्रति व्यक्ति आय बहुत ही कम है, जिनके कारण वे अपनी आवश्यकता, आवश्यक ज़रूरतें भी नहीं जुटा पाते हैं। वे कुपोषण और अन्य बीमारियों का शिकार भी हो जाते हैं। दोस्तों देखिए, अफ्रीका और एशियाई देश कुछ ऐसे देश हैं जहाँ पे प्रति व्यक्ति जो आय है वो इतनी कम है जिसकी वजह से जो ज़रूरत, हमारी जो मेन मूलभूत आवश्यकताएं हैं, रोटी, कपड़ा और मकान, वो भी नहीं पूरी हो पा रही हैं, जिसकी वजह से लोग खाने के लिए उनके पास संसाधन या कह सकते हैं पैसे नहीं है, जिसकी वजह से उन्हें कुपोषण का शिकार होना पड़ता है, उनको अलग-अलग तरह की गंभीर बीमारियां घेर लेती हैं। अब यहाँ पर देखिए साक्षरता दर। दोस्तों, साक्षरता दर कुल जनसंख्या में उस प्रतिशत को व्यक्त करती है जिसमें 15 वर्ष और उससे अधिक आयु के व्यक्ति अपने दैनिक जीवन में छोटे एवं सरल कथन को समझकर पढ़ तथा लिख सकते हैं। तो दोस्तों, साक्षरता दर का क्या मतलब होता है, जिसमें 15 वर्ष और उससे अधिक के आयु के जो व्यक्ति हैं वो अपने दैनिक जीवन में जो भी छोटे और सरल कथन होते हैं उसको समझ भी ले रहे हैं और पढ़ लिख ले रहे हैं। तो ये क्या साक्षरता दर है, यानी कि वो साक्षर है और उन्हें इतनी समझ है। अब हम देखेंगे आतंकवाद। दोस्तों, आतंकवाद अभी हमने देखा है कि जिसमें जो आतंकवाद है उसमें आतंकी जो होते हैं वो अपने हित को साधने के लिए या लोगों के अंदर अपना डर पैदा करने के लिए, अपने किसी भी कार्य को सिद्ध करने के लिए जो सीधे साधे भोली भाली जनता उसको परेशान करते हैं, उसके ऊपर अत्याचार करते हैं, उसको एक तरह से उसको नुकसान पहुंचाते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हम देखें इंदिरा गांधी, राजीव गांधी की हत्या आतंकवादी घटनाएं हैं। ब्रसेल्स में मानवीय मो-, माननीय मोदी के अनुसार आतंकवाद मानवता का दुश्मन है। भारत विगत 40 वर्षों से आतंकवाद जैसी समस्याओं से जूझ रहा है, तो आपको भी पता है। अब यहाँ पर देखिए सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जिसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली का ऐसा एक ऐसी प्रणाली से जिसके अंतर्गत वस्तुओं का वितरण इस प्रकार से किया जाता है जिससे सभी उपभोक्ताओं को उचित मूल्य पर जो वस्तुएं हैं वो प्राप्त हो पाएं, यानी कि जो भी, जिनको भी खाद्यान्न वस्तुओं की आवश्यकता है उनको सही मूल्य पर वो वस्तुएं उपलब्ध हो पाएं। और इसके लिए उचित मूल्य की दुकानों पर श्रृंखला द्वारा उपभोक्ताओं को उपलब्ध कराया जाता है, यानी कि वहाँ पर जो समर्थित मूल्य जिन दुकानों पर निर्धारित होता है उन पर ये खाद्यान्न वस्तुएं पहुंचाई जाती हैं।
और यहाँ पे देखिए सुधार के उपाय क्या हैं। वस्तुओं के उत्पादन, प्राप्ति और वितरण में संग्रह, संग्रहण के बीच उचित सामंजस्य स्थापित करना और वस्तुओं की निरंतर पूर्ति सुनिश्चित करना, पर्याप्त मात्रा में वस्तुओं के बफर स्टॉक का निर्माण करना, यानी कि जो भी यहाँ पे शीतगृह होते हैं जिन्हें हम कहते हैं ना, जहाँ पे हमारे जो खाद्यान्न वस्तुएं वो स्टोर करके रखी जाती हैं, उनका निर्माण करना और इस प्रणाली का विस्तार पिछड़े और दूरस्थ इलाकों में भी करना जहाँ पे इस प्रणाली की व्यवस्था नहीं है, यानी कि जो पिछड़ा इलाका है, दूर का इलाका है, वहाँ भी ये प्रणाली लाई जाए। कार्य प्रणाली का उचित प्रकार से निरीक्षण करना और वितरण लागत को कम करने हेतु हर संभव प्रयास करना। अब दोस्तों हम देखेंगे विविधता में एकता। भारत में कई भाषाओं, धर्मों, जातियों एवं संस्कृतियों के लोग आपसी प्रेम और सौहार्द के साथ निवास करते हैं। तो दोस्तों आपको पता ही है कि विविधता में एकता क्या है कि हमारे देश में जो भौगोलिक क्षेत्र हैं उनमें भी, बनावट में भी और खान पान, रहन सहन, धर्म, जाति, भाषा, लिंग और भाषा के आधार पर और साथ ही साथ संस्कृति के आधार पर अलग अलग तरह की विशेषताएँ देखने को मिलती हैं और उनकी वेशभूषा अलग रहती है, खान पान अलग रहता है। तो इन विविधताओं के होते हुए भी लेकिन जहाँ पर अपने देश को यहाँ पे हम कह सकते हैं अपने देश का प्रतिनिधित्व करने की बात होती है, अपने देश को प्रेजेंट करने की बात होती है, वहाँ पे हम भारतीय बन जाते हैं। क्योंकि हमारे देश में विविधता भले है लेकिन हमारे अंदर जो हृदय है वो भारतीय है। वहाँ पर हमें ये नहीं कहना रहता कि हम इस प्रदेश से हैं, बल्कि हम भारतीय हैं। हमारे देश में हमारे अंदर वो खून है जो भारत में उस जज्बे को पैदा करता है, जहाँ पर हमारे देश में जो क्रांतिकारी थे, जो देश की रक्षा के लिए, देश को स्वतंत्र कराने के लिए अपने प्राणों की आहुति दे डाले। तो दोस्तों ये है हमारे देश की विविधता में एकता, जहाँ पर हम हमेशा तैयार रहते हैं अपने देश की रक्षा के लिए, अपने देश की सुरक्षा के लिए और साथ ही साथ देश की प्रगति के लिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और इसी तरह से आप अपनी मेहनत जारी रखिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। टेक केयर, बाय बाय। और दोस्तों अगर आपको वीडियो स्लो लग रही होगी तो आप फास्ट कर लीजिएगा, क्योंकि आपको पता ही है कि जो आपका यूट्यूब जहाँ पे आप वीडियो देख रहे हैं उसके राइट साइड ऊपर कॉर्नर में थ्री बटन होती हैं छोटी-छोटी, उसमें ही आपको सेटिंग दी रहती है कि आप नॉर्मल मोड पे आप वीडियो देख रहे हैं कि आप फास्ट देख रहे हैं। क्योंकि जब आपके पास टाइम नहीं रहता तो आप फास्ट देखते हैं और जब आपको चीज़ें समझनी रहती है तो आप स्लो करके देखते हैं। तो आप अपने हिसाब से स्लो फास्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में सारे वीडियोज की, तो अपनी मेहनत जारी रखिए। और साथ ही आप target UP TET C TET app भी अपलोड कर सकते हैं, उससे आपकी बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगी, क्योंकि वहाँ पे आपको सारे वीडियोज़ की पीडीएफ भी मिल रही है, टेस्ट सीरीज भी मिल रही है और साथ ही साथ आपको सारे वीडियोज़ विदाउट ऐड मिल रहे हैं। तो एक तरह से आपको बहुत ही आसानी होगी अपने सारे सब्जेक्ट को सारे सब्जेक्ट की प्रिपरेशन करने में। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब दोस्तों ज़रूर करिए। पूरे एक घंटे से मैं लगातार गर्मी में बोलती जा रही हूँ और यहाँ पे पूरा गर्मी से सर दुखने लगता है दोस्तों। तो इतनी मेहनत के लिए आपको इतना छोटा सा काम ज़रूर करिए कि सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Take care, bye bye, love you all, जय हिंद।